नमस्कार दोस्तों, मैं किशोर कुमावत आपका प्रतिज्ञा क्लासेज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों। तो आज अपन बात करेंगे कृषि पर्यवेक्षक के लिए एक शानदार रणनीति की बात करेंगे, क्योंकि दोस्तों आपका जो एग्जाम है कृषि पर्यवेक्षक का एग्जाम, ध्यान रख लेना, कृषि पर्यवेक्षक का जो एग्जाम है दोस्तों वो आपका कब है? 21 अक्टूबर को। कब है दोस्तों? 21 अक्टूबर को। अगर मैं आज से लेके चलूं तो आपके टोटल कितने दिन बचे दोस्तों? 50 दिन। मतलब अब आपके लास्ट लास्ट कितने दिन बचे? 50 दिन बचे। कितने दोस्तों? अंतिम 50 दिन। तो आज अपन बात करेंगे भाई आपके अंतिम 50 दिनों के लिए क्या रणनीति रह रखती है, ठीक है भाई, आपको अंतिम 50 दिनों के अंदर क्या रणनीति लेके तैयारी करनी है दोस्तों। इस रणनीति को अपन दो पार्ट में डिवाइड करके चलेंगे। दो पार्ट कौन से हो जाएंगे? पहला पार्ट तो ये हो जाएगा जो बच्चे साल भर से तैयारी कर रहे हैं या आपके पहले से ही कृषि पर्यवेक्षक एग्जाम के लिए क्या कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, और दूसरा पर्सपेक्टिव अपन वो लेके चलेंगे, क्योंकि दोस्तों देखो हर बच्चा हमेशा समय से तैयारी नहीं करता। कुछ बच्चों के या जो कुछ बच्चे होते हैं उनके दिलों में ये जहन आता है, कभी कभार वो भूत जगता है, नहीं नहीं सर अब अपने पास पचास दिन बचे, इन पचास दिन के अंदर अपन तैयारी कैसे करें। तो उनके लिए भी हम बताएंगे दोस्तों भी आप पचास दिन के अंदर सुपरवाइजर एग्जाम के लिए बेस्ट से बेस्ट रणनीति कैसे अपना सकते हो और उस रणनीति को अपनाकर आप अपनी तैयारी को कैसे अच्छे से कर सकते हो और अपने कृषि पर्यवेक्षक के अंदर अपना सिलेक्शन पक्का कर सकते हो। देखो दोस्तों हर चीज के लिए एक रणनीति होनी जरूरी है। आपने देखा होगा, सुना होगा कि जो बड़े बड़े युद्ध है दोस्तों, वो युद्ध किसके बल पर जीते गए? रणनीति के बल पर। बिना रणनीति के दोस्तों कुछ नहीं होता है। कोटेशन है दोस्तों कि बिना रणनीति के लक्ष्य सिर्फ सपना है, जरूरत है तो शानदार रणनीति की। क्योंकि दोस्तों बिना रणनीति के कुछ भी नहीं होता है। अगर आप बिना रणनीति के चल रहे हो, बिना रणनीति के पढ़ रहे हो, आप ऐसे ही पढ़ रहे हो भाई सुपरवाइजर के एग्जाम में साल भर से तैयारी कर रहे हो, आपको पता ही नहीं भाई कैसे पढ़ना है, क्या करना है, लास्ट में क्या करना है, तो आपके पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों अगर अपन मैं पहले पर्सपेक्टिव की बात करूं, जो बच्चे साल भर से तैयारी कर रहे हैं, कब से दोस्तों? जो बच्चे साल भर से या कई समय से आपकी तैयारी कर रहे हैं, उन बच्चों के लिए बस मैं दो ही चीज कहना चाहूंगा। सबसे पहले रिवीजन। दोस्तों सक्सेस की सबसे बेस्ट की होती है रिवीजन। अगर आपने पढ़ लिया उसका रिवीजन नहीं किया तो आपके पढ़ने का कोई फायदा नहीं है दोस्तों, क्योंकि आप उसको पढ़ोगे भूल जाओगे। अगर आपने उसका रिवीजन नहीं किया तो वो चीजें क्या होती थी, भूल जाते। तो सबसे बेस्ट तरीका होता है पढ़ाई करने का, ठीक है दोस्तों। तो अब आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। क्या करना है दोस्तों? रिवीजन करना। सबसे पहली बात क्या करना है दोस्तों, आपको रिवीजन। क्या करना है दोस्तों? रिवीजन करना है। जो बच्चे साल भर से तैयारी कर रहे हैं उनको अब कुछ भी नया नहीं पढ़ना है दोस्तों। अब आपके सामने कई प्रकार के कोई लोग आएंगे, नहीं यार ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकता है, वो हो सकता है, नहीं दोस्तों अब आपने सिलेबस पूरा कवर कर रखा है दोस्तों, आपको हर टॉपिक के बारे में पता है, सब कुछ अब आपको पता है। बस आपको क्या करना है, रिवीजन करना है, अब कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है। मार्केट में कई प्रकार की गाइड आती है, कई प्रकार की जो फालतू की चीजें आती है उनको आपको नहीं छेड़ना है, बस आपको रिविजन करना है। वो ध्यान में रखना, जिन बच्चों ने इलेवन ट्वेल्थ की बुक पढ़ रखी है अच्छा है, और जिन बच्चों ने इलेवन ट्वेल्थ की बुक नहीं पढ़ी एग्रीकल्चर वाली, वो एक बार जरूर पढ़ ले। रिवीजन के साथ साथ बच्चों एक चीज ध्यान रख लेना, जिन बच्चों ने इलेवंथ एंड ट्वेल्थ की बुक, कौन सी इलेवंथ एंड ट्वेल्थ की जो कृषि विज्ञान की पुस्तक है, अगर वो नहीं पढ़ी, किसकी दोस्तों, कृषि विज्ञान की पुस्तक है, तो पर अगर आपने नहीं पढ़ी है तो उनको एक बार जरूर पढ़ लेना। क्योंकि दोस्तों देखो सबसे पहली बात, आपका पेपर जो सुपरवाइजर का पेपर है उसका लेवल क्या है, ट्वेल्थ का लेवल है। और जो आपके इसके अंदर क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो कैसे पूछे जाएंगे, इलेवंथ और ट्वेल्थ लेवल के। और जो इसके अंदर आपका रेफरेंस माना जाएगा दोस्तों, वो रेफरेंस किसको लेके चलेंगे, इलेवंथ और ट्वेल्थ की बुक को रेफरेंस लेके चलेंगे। पिछले बार का मैं एग्जाम्पल दूं, जैसे आया था दोस्तों भी ऊंट के अंदर दांतों की संख्या कितनी होती है, वो क्वेश्चन आपको कहीं पर भी नहीं पढ़ाया जाएगा, कोई कोचिंग में नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों देखो टीचर भी क्या होता है, एक ह्यूमन होता है, हर बात देखो हर चीज उसको याद नहीं होती, कई बार क्या होता है बाय मिस्टेक वो चीजें रह जाती है। तो उन चीजों को अगर आप इस बुक के अंदर पढ़ेंगे तो वो आपके अच्छे से कवर हो जाएंगी। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज होता था, कोई हार्ड नहीं है। और जिन बच्चे ने इतना पूरा सिलेबस कर रखा है, इतनी अच्छी तैयारी कर रखी है, उसके लिए मैं कहता हूँ दो से तीन दिन का भी काम नहीं है इन बुकों को रिविजन मारने का। और पीछे दोस्तों ध्यान रख लेना, इसमें कुछ प्रैक्टिकल वाला भी पार्ट दे रखा है, जहां पर आपके दे रखी है इसके अंदर कुछ जो पत्रिका है, जैसे मैं बात करूं जैसे कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर के द्वारा मरुधरा पत्रिका रिलीज होती है, तो ऐसी कुछ पत्रिकाओं के बारे में दे रखा है। अभी कौन कौन सी यूनिवर्सिटी है, राजस्थान के कौन कौन से संस्थान है, वहां से कौन कौन से प्रकाशन निकले हुए हैं। देखो दोस्तों क्वेश्चन आने की संभावना रहती है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। तो इसके इसके पीछे कुछ आपके प्रायोगिक या ऐसे कुछ इंडेक्स दे रखा है, उन इंडेक्स को भी एक बार आपको देख लेना है। और इसके साथ दोस्तों आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे ज्यादा बढ़िया बेस्ट है चीज है टेस्ट देना है दोस्तों। क्या देना है दोस्तों, आपको टेस्ट देना है। और इस टेस्ट की जो समस्या है, इस समस्या को हमने यानी Pratigya Classes ने आपके सोल्व किया दोस्तों। Pratigya Classes आपके लिए लेकर आया है बेस्ट प्रतिष्ठित फैकल्टी के द्वारा तैयार आपके 100 क्वेश्चनों के 10 मॉडल पेपर। कितने दोस्तों, 10 मॉडल पेपर लेके आया। मैं कहता हूं ये मॉडल पेपर कर लीजिए, आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। इसी के साथ शाम के 7 बजे मैं किशोर कुमावत आपके लिए लेके आता हूँ एक लाइव प्रश्न होते हैं दोस्तों, उसमें अपन रोज से 20 से 30 क्वेश्चनों का डिस्कशन करते हैं दोस्तों। कितने रोज के 20 से 30 क्वेश्चन, तो अगर आप सुपरवाइजर एग्जाम तक उसको लेके चलोगे तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन साथ में प्रिपेयर हो जाएंगे। इसी के साथ अब हम दोस्तों अपने जो संडे आएगा, हर संडे को अपन कम से कम एक मैराथन क्लास रखेंगे जिसमें बहुत ही एग्रीकल्चर कम से कम 100 से 150 क्वेश्चनों का अपन डिस्कशन करेंगे। तो इसी के साथ आपको Pratigya Classes के साथ जुड़ा रहना है, अपने यूट्यूब, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, जिस पर हम आपके agriculturesupervisor के लिए जितनी भी टेस्ट की या एमसीक्यू सीरीज है, कुछ जो आपके बेस्ट पार्ट है जहां से क्वेश्चन आने की संभावना रहती है, उनके अपन थ्योरी क्लासेज भी करवाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये तो आपके पहला पर्सपेक्टिव जिसकी मैं बात कर रहा था। जो बच्चे अपने रेगुलर तैयारी कर रहे हैं या पुराने समय से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए स्ट्रेटेजी थी। रिवीजन कीजिए दोस्तों, इलेवन ट्वेल्थ की बुक को एक बार रिवीजन मार लीजिए और इसके साथ टेस्ट देते रहिए। अब दोस्तों कई बच्चे होते हैं जो सोचते हैं यार सर नहीं मैं तो अब जागा हूं, मैं अब 50 दिन के अंदर तैयारी कैसे करूं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको पाठ्यक्रम का पता होना चाहिए। पाठ्यक्रम की अगर मैं बात करूं दोस्तों, इसके अंदर सबसे पहले अपन किसकी बात करें, पाठ्यक्रम की बात करें। किसकी दोस्तों, पाठ्यक्रम की अगर मैं बात करूं, सबसे पहले इसके अंदर क्या आता है, जीके। जीके के आपके 25 क्वेश्चन आएंगे। इस जीके के अंदर ध्यान रखना दोस्तों आपके क्या क्या आएंगे, आर्ट एंड कल्चर यानी जिसे कला और संस्कृति कहते हैं, इतिहास आएगा और जियोग्राफी आएगा। इसमें ध्यान रख लेना दोस्तों सबसे ज्यादा जो वेटेड रहेगा कला और संस्कृति का रहेगा, जिसमें आपके 17 क्वेश्चन आने की संभावना है। इसके अलावा इतिहास के 3 से 4 क्वेश्चन और 4 से 5 क्वेश्चन जियोग्राफी के आने की संभावना रहती है। तो ये टोटल 25 क्वेश्चन हो गए। इसके बाद हिंदी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये ध्यान रख लेना जिस बच्चे ने हिंदी अच्छे से पढ़ ली, क्योंकि दोस्तों अभी आपके जो एग्रीकल्चर एग्जाम सुपरवाइजर के जो दो एग्जाम हुए पिछले अठारह और इक्कीस वाला, उसमें ज्यादातर बच्चों की दिक्कत आई है या जिनका सिलेक्शन रुका उनका रीजन क्या था दोस्तों? हिंदी। भी देखो अपनी मातृभाषा हिंदी है, अपन हिंदी बोलते आ रहे हैं, बट वो हिंदी अपन बोलते हैं और जो किताबों के अंदर होती है वो अलग अलग होती है। तो दोस्तों हिंदी को अच्छे से पढ़ लेना है क्योंकि हिंदी आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इसके अलावा मैं बात करूं आपके, इसके अलावा जो कृषि विज्ञान है उसके साठ परसेंट होने वाले हैं, उसमें आपका सबसे पहले आएगा उद्यान विज्ञान। कौन सा दोस्तों? उद्यान विज्ञान, जिसको हॉर्टिकल्चर भी बोला जाता है, उस उद्यान विज्ञान के बीस क्वेश्चन रहेंगे। बीस क्वेश्चन पशुपालन के रहेंगे। किसके? पशुपालन के आपके क्वेश्चन कितने रहेंगे? बीस क्वेश्चन रहेंगे। और आपके जो दोस्तों सरस्य विज्ञान है, कौन सी विज्ञान है? सरस्य विज्ञान, जिसको एग्रोनॉमी भी बोला जाता है, उसके भी आपके कितने क्वेश्चन रहने वाले हैं? बीस क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो टोटल क्वेश्चन कितने हो गए दोस्तों? सौ क्वेश्चन हो गए। साठ एग्रीकल्चर के, पच्चीस जीके के और पंद्रह हिंदी के। अब दोस्तों इसमें से आपको सबसे ध्यान रखना, सबसे अच्छे से कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है? हिंदी वाला सब्जेक्ट, क्योंकि हिंदी वाला सब्जेक्ट चाहिए आपका क्या होता है दोस्तों, सिलेक्शन को, आपके सिलेक्शन के चांसेस को बढ़ाता है। अब दोस्तों इनको तैयार करने का सबसे बेस्ट तरीका देखो, अगर आप एग्रीकल्चर की क्लासें लेना चाहते हो तो बहुत बढ़िया है, अगर क्लासें नहीं लेना चाहते हो दोस्तों, मैं कहता हूं दस से बारह दिन आप एग्रीकल्चर की जो बुक है उनको रोज से कितने घंटे पढ़ना है, एग्रीकल्चर को आपको रोज में पांच घंटे पढ़ना है। अगर आप रोज पांच घंटे इलेवन ट्वेल्थ की बुक को पढ़ते हो तो मैं कहता हूं पंद्रह दिन के अंदर आपकी इलेवंथ जो ट्वेल्थ की बुक है वो आपके कंप्लीट हो जाएगी। अगर आप क्लास से लेना चाहते हो बहुत बढ़िया, अगर आप क्लास से नहीं ले सकते हो, सर देखो लेंथी सब्जेक्ट पड़ जाता है, क्लास हमसे नहीं हो पाएगी, तो हम ऐसा करते हैं सर इनको थ्योरी पढ़ लेंगे, तो इसके लिए बेस्ट रहेगा आप इलेवन ट्वेल्थ की बुक पढ़ो और जो Pratigya Classes की ऐप पर जो फ्री नोट्स है उनको पढ़ लीजिए, आपका एग्रीकल्चर कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों हिंदी के लिए आपको क्लासें लगानी जरूर रहेगी और हिंदी के लिए जो आप अगर पंद्रह देखो पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे नॉर्मल होते हैं दोस्तों, इसमें आपको जो समझने वाली चीजें, जो अच्छी अच्छी चीजें वो कौन सी है, समास है, संधि है, उपसर्ग और प्रत्यय, ये चार टॉपिक अच्छे से पढ़ने वाले हैं। बाकी जैसे देखो पर्यायवाची शब्द है, विलोम शब्द है, एकार्थ शब्द है, समानार्थक शब्द है, ठीक है दोस्तों, लोकोक्ति है, कहावतें है, मुहावरे है, वो सारे आपको पढ़ने या रटने वाली चीजें। तो इसके लिए आपकी नॉर्मली मैं बात करूं दोस्तों कम से कम पैंतीस क्लास, कितनी क्लास दोस्तों, पैंतीस क्लास की जरूरत है, मतलब पैंतीस घंटे आपको देना, कम से कम तीन से चार दिन रोज के आप अगर, मतलब दोस्तों रोज की अगर दो से तीन घंटे क्लास लेते हो, कितनी, दो से तीन घंटे क्लास लेते हो तो दस दिन के अंदर आपका हिंदी कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आता है जीके दोस्तों, ध्यान रखना जीके के अंदर आपको कम से कम पचास क्लास लगानी पड़ेगी और पचास क्लासों के अंदर आपका जो जीके वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। और जीके दोस्तों इंटरेस्टिंग चाहिए, अगर आप किसी भी चीज को इंटरेस्ट के साथ पढ़े तो आपको आसानी से क्लियर हो जाता है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हो ना तो सुपरवाइजर का जो एग्जाम है या जो सुपरवाइजर का पाठ्यक्रम है, आप बीस से पच्चीस दिन के अंदर इस पाठ्यक्रम को एक बार अच्छे से पढ़ सकते हैं। एक बार आप अच्छे से पढ़ के उसके बाद आपके पास फिर से कम से कम बीस से पच्चीस दिन और मिलेंगे, तो आपको पच्चीस दिन में सिलेबस कवर कर सकते हो। पिछले पच्चीस दिन के अंदर आप अच्छे से इसका रिवीजन मार सकते हो। और साथ में आपको शाम को जो हमारी क्लास चलती है लाइव वाली, उसके एमसीक्यू आपको देखते रहने और Pratigya Classes आपके लिए लेकर आया टेस्ट सीरीज, जिसके अंदर दस मॉडल पेपर है, उन मॉडल पेपर को देखिए आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखने वाली चीज है, लास्ट समय में है, समय लास्ट है, पचास दिन बचे हैं, तो हड़बड़ी नहीं करनी है। नई चीज़ों को जो पुराने विद्यार्थी हैं उनको नई चीज़ों को नहीं पढ़ना है दोस्तों, अच्छे से तैयारी करते चलना है। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या आती है तैयारी करने के अंदर, क्या सर हमें ये टॉपिक समझ में नहीं आ रहा, वो नहीं आ रहा, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एग्रीकल्चर के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बता देता हूँ, जहाँ से पिछली बार आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए थे और जहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले ध्यान रख लेना, जो आपकी पांचवी पशु मतलब जो आपकी पशु जनगणना 2019 की जो पशु जनगणना है, उसके डेटा आपको ध्यान होने चाहिए। कौन सी? 2019 की जो आपकी पशु जनगणना है दोस्तों, कौन सी? 2019 वाली जो पशु जनगणना ये आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों वेराइटी किसमें, देखो दोस्तों आपको चाहे फल हो, चाहे सब्जी हो, चाहे आपके फसलें हो, इनकी आपको वेराइटी याद होनी चाहिए, क्योंकि पिछली बार वेराइटी से पांच क्वेश्चन आए थे। इसके अलावा ध्यान रखना, आपको क्या याद रखना है, पशु की नस्लें, कौन सी दोस्तों, पशु की नस्लें, पशु रोग, कौन सा दोस्तों, पशु रोग, पशु के लिए जो दवाइयाँ काम में आती है वो दवाइयाँ। इसके अलावा ध्यान रख लेना साइंटिफिक नेम, साइंटिफिक नेम देखो दोस्तों पशुपालन का भी हो सकता है, कोई भी गाय बे बकरी का, फल सब्जी या कोई भी इंसेक्ट का, या आपके जो फसल है उनके, या कोई भी रोग है उनका आपको वैज्ञानिक नाम याद होना चाहिए, क्योंकि पिछली बार वैज्ञानिक नाम के कितने दो से तीन क्वेश्चन आए थे। तो आपको जो वैज्ञानिक नाम है वो वैज्ञानिक नाम भी दोस्तों क्या होने चाहिए, अच्छे से याद होने चाहिए। जो वैज्ञानिक नाम है दोस्तों वो भी आपको अच्छे से याद होने चाहिए। इसके अलावा आपको जनरल एग्रीकल्चर या जिसको अपन संस्थान वस्थान बोलते हैं दोस्तों, वो आपको चीजें याद होनी चाहिए। इसके अलावा जो आपके बड़े बड़े टॉपिक है, जैसे मैं बात करूं खरपतवार हो गया, भू परिष्करण हो गया, सिंचाई हो गई, फल परिरक्षण हो गए, ये टॉपिक आपको अच्छे से कवर होने चाहिए दोस्तों। ठीक है, ये आपके लिए दोस्तों रणनीति थी, पचास दिनों में आप कैसे सुपरवाइजर की तैयारी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ आपको धन्यवाद।